एक दिन एक कुम्हार को मिट्टी खोदते समय अचानक एक चमकदार PATHAR मिला। उसने उसे अपने गधे के गले में बांध दिया। कुछ दिनों बाद एक बनिए ने उस गधे के गले में बंधे PATHAR को देखा और उसकी चमक से प्रभावित हुआ। उसने कुम्हार से पूछा कि PATHAR का क्या मूल्य है।
सवा सेर गुड़।
बनिया खुशी खुशी सवा सेर गुड़ देकर वह PATHAR खरीद लाया। बनिया ने उस PATHAR को सिर्फ एक आकर्षक PATHAR समझकर अपनी तराजू की डंडी से बांध दिया। एक दिन एक जौहरी की नजर उस तराजू पर पड़ी। उसने बनिए से उस PATHAR की कीमत पूछी।
पांच रुपए।
जौहरी को समझ में आ गया कि बनिया इस कीमती PATHAR को साधारण समझ रहा है। उसने मोल भाव करते हुए कहा,
पांच नहीं चार रुपए में दे दो।
बनिए ने मना कर दिया क्योंकि उसने चार रुपए का सवा सेर गुड़ देकर वह PATHAR खरीदा था। जौहरी ने सोचा,
कल आकर फिर कहूंगा, अगर नहीं मानेगा तो पांच रुपए देकर खरीद लूंगा।
दो घंटे बाद एक दूसरा जौहरी कुछ सामान खरीदने बनिए की दुकान पर आया। तराजू पर बंधे चमकदार PATHAR को देखकर वह चौंक गया। उसने बनिए से PATHAR का मूल्य पूछा।
पांच रुपए।
दूसरा जौहरी तुरंत पांच रुपए निकालकर बनिए को दे दिया और PATHAR लेकर खुशी खुशी चला गया। अगले दिन पहला जौहरी फिर से बनिए की दुकान पर आया और पांच रुपए निकालकर बोला,
लाओ वह PATHAR दो।
वह तो कल ही एक दूसरा आदमी पांच रुपए में ले गया।
यह सुनकर जौहरी ठगा सा महसूस करने लगा। अपने दुख को कम करने के लिए उसने बनिए से कहा,
अरे मूर्ख, वह साधारण PATHAR नहीं बल्कि एक लाख रुपए का हीरा था।
बनिया हंसते हुए बोला,
मुझसे बड़े मूर्ख तो तुम हो। मेरे लिए वह केवल एक साधारण PATHAR था जिसकी कीमत मैंने सवा सेर गुड़ देकर चुकाई थी, पर तुम जानते हुए भी कि वह एक लाख का हीरा है, उसे पांच रुपए में भी नहीं खरीद सके।
दोस्तों, अगर आप अभी तक हमारे साथ इस वीडियो में बने हुए हैं तो कृपा करके बताएं कि आप हमें किस प्रदेश से देख रहे हैं, ताकि हम आपको आपके अंचल की कहानी बनाकर दिखा सके। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जीवन में कई बार हमें अनमोल चीजें मिलती हैं, लेकिन हम उन्हें पहचान नहीं पाते और उनकी उपेक्षा कर देते हैं, जैसे इस कहानी में कुम्हार और बनिए ने किया। और कभी-कभी पहचान लेने के बाद भी अपने अहंकार के चलते हम उसे स्वीकार नहीं कर पाते और परिणाम स्वरूप हमें पछताना पड़ता है, जैसे पहले जौहरी के साथ हुआ।